बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, hope you all are fine. Today we will start exercise number 1.5 of unit number 1. In this exercise we learn about the determinant. Determinant क्या है और कैसे फाइंड आउट करते हैं। पेज नंबर 21 पे इसका बारे में लिखा हुआ है। अगर आपके पास एक मैट्रिक्स होता है, फर्ज करें let A is equal to A C B D, और स्क्वायर मैट्रिक्स होता है। डिटर्मिनेंट के लिए स्क्वायर मैट्रिक्स होना मस्ट है क्योंकि इसमें डायगोनल इन्वॉल्व होता है और आपको पता है डायगोनल जो है वो स्क्वायर मैट्रिक्स में ही आते हैं। अब अगर आपने इसका डिटर्मिनेंट लेना है तो डिटर्मिनेंट को रिप्रेजेंट करते हैं डी ई टी ए, या इसका सिंबल होता है ए के इर्द गिर्द दो पैरेलल लाइंस। अमूमन हम इसका सिंबल यूज करते हैं। Determinant of A find out करना हो तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इस मैट्रिसेस को जो है वो डिटर्मिनेंट की साइन के अंदर लेके आते हैं। ये मैट्रिसेस के जो ब्रैकेट्स हैं उसकी जगह हम डिटर्मिनेंट की साइन लेके आते हैं, यानी दो पैरेलल लाइंस। उसके बाद क्या करते हैं, सबसे पहले जो डायगोनल एंट्रीज हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, यानी ए डी से मल्टीप्लाई होगा, बीच में माइनस का निशान आएगा और फिर नॉन डायगोनल एंट्रीज यानी सी बी से मल्टीप्लाई होगा। अब जो आंसर होगा वो इसका डिटर्मिनेंट होगा, यानी जो सिंप्लीफाई करके आंसर आए। फॉर एग्जाम्पल फर्ज करें ये आपके पास एक बी मैट्रिसेस है, आपने इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हमने इसको डिटर्मिनेंट के साइन के अंदर लेके आए, पहले हमने इसकी डायगोनल एंट्रीज यानी वन इंटू थ्री को मल्टीप्लाई किया, माइनस माइनस टू को वन से मल्टीप्लाई किया, सिंप्लीफाई किया, थ्री वन ज़ा थ्री और माइनस माइनस प्लस, तो ये आ जाएगा थ्री प्लस टू फाइव, यानी इसका बी डिटर्मिनेंट जो है वो क्या हो जाएगा फाइव। अब दो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं, अक्सर पेपर्स में ये आती हैं, singular matrix and non singular matrix. Singular matrix क्या होता है, क्योंकि ये डिटर्मिनेंट से रिलेटेड है इसलिए हम ये अभी कर लेते हैं ताकि आप लोगों को समझ आए। ऐसा मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट जीरो हो उसको हम सिंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं। डेफिनेशन लिखी हुई है अ स्क्वायर मैट्रिक्स, इसके लिए भी स्क्वायर मैट्रिक्स होना मस्ट है। A square matrix A is called singular if the determinant of A is equal to zero, यानी ए डिटर्मिनेंट उसका जीरो हो। फॉर एग्जाम्पल आपके पास ये मैट्रिक्स दिया हुआ है, आप इसका डिटर्मिनेंट लें one into zero zero, two into zero zero, zero minus zero zero, इसका मतलब इसका डिटर्मिनेंट जीरो है, इसका मतलब ये मैट्रिक्स आपके पास क्या है, सिंगुलर। इसी तरह square matrix A is called non singular if the determinant of A is not equal to zero. जैसे अभी हमने ऊपर एग्जाम्पल पढ़ी, ये भी नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, नीचे भी आपके पास टू वन ज़ा टू माइनस जीरो, तो आंसर आया टू जो कि जीरो के इक्वल नहीं है, इसका मतलब ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है।
ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो हो वो सिंगुलर होता है, और ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो ना हो वो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होता है। आगे और डेफिनेशंस हैं, वो हम आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे उससे रिलेटेड क्वेश्चन आते जाएंगे वो करते जाएंगे। अब इसका सबसे पहले क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन नंबर वन एक्सरसाइज 1.5 का, find the determinant of the following matrices. आपने फॉलोइंग मैट्रिसेस जो भी गिवन है उसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना है। सबसे पहले अगेन हम इसको डिटर्मिनेंट के साइन के अंडर लेके आएंगे। उसके बाद डायगोनल एंट्रीज को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस वन इंटू जीरो, बीच में माइनस का निशान, non diagonal entries two into one. पहले मल्टीप्लाई करेंगे, minus one into zero, zero और टू वन ज़ार टू। मैंने आपको पहले बताया था जीरो के साथ माइनस लगाएं या ना लगाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपकी आसानी के लिए लगा दिया है, नहीं भी लगाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आंसर आ जाएगा माइनस टू। तो इस ए डिटर्मिनेंट का आंसर है माइनस टू। इसका बी पार्ट आप लोग खुद ट्राई करिएगा, मैं इसका सी पार्ट करवाती हूँ। अगेन इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हम इसको डिटर्मिनेंट के साइन के अंडर लेके आएंगे, उसके बाद डायगोनल डिटर्मिनेंट का साइन, डायगोनल एंट्रीज को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री इंटू टू, बीच में माइनस का साइन और three into two, six minus six, ये आ गया जीरो। जिस तरह मैंने आपको डेफिनेशन बताई उसके मुताबिक ये आपके पास सिंगुलर मैट्रिक्स है और ये आपके पास नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। इसका डी पार्ट भी आप खुद करेंगे। अब हम इसका क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू भी बहुत इजी है। Find which of the following matrices are singular और नॉन सिंगुलर। आपने बताना है कौन से मैट्रिसेस सिंगुलर हैं, कौन से नॉन सिंगुलर हैं। हम पहले उसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे। जिसका डिटर्मिनेंट जीरो आ जाएगा इसका मतलब है वो सिंगुलर है, जिसका डिटर्मिनेंट, अ, जीरो नहीं होगा इसका मतलब वो नॉन सिंगुलर है। मैट्रिक्स है आपके पास A is equal to three two six four. सबसे पहले हम इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे ताकि हमें पता चले कौन सा सिंगुलर मैट्रिक्स है कौन सा नॉन सिंगुलर। डायगोनल एंट्रीज को पहले मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री इंटू फोर, बीच में माइनस का निशान, फिर six into two, four three ज़ा ट्वेल्व माइनस सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस टू जीरो। इसका मतलब है as A determinant is equal to zero so matrix A is singular.
अब हम इसका सी पार्ट करते हैं। सी है आपके पास seven three minus nine five. Again पहले हम इसका डिटर्मिनेंट लेंगे। सी डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट के लिए पहले हम डायगोनल एंट्रीज को मल्टीप्लाई करते हैं, तो seven into five minus minus nine into three, seven five ज़ा थर्टी फाइव माइनस नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, थर्टी फाइव। ये देखें यहाँ ये माइनस माइनस आपस में मल्टीप्लाई हो रहा है तो ऐड हो जाएगा, तो आ जाएगा thirty five plus twenty seven. Thirty five plus twenty seven आपके पास होता है सिक्सटी टू, जो कि ज़ीरो के इक्वल नहीं है, as C determinant is not equal to zero. तो सी डिटर्मिनेंट जो है वो आपके पास ज़ीरो के इक्वल नहीं है, so matrix C is non singular. इसका डी पार्ट भी आप खुद करेंगे। अब हम इसका क्वेश्चन नंबर थ्री स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री स्टार्ट करने से पहले हमें एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स के बारे में जानना है कि एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है। पेज नंबर ट्वेंटी वन पे ही मेंशन्ड है adjoint of a square matrix. Adjoint के लिए भी स्क्वायर मैट्रिक्स होना मस्ट है। A is obtained by interchanging the diagonal entries and changing the sign of the other entries. Adjoint हम कैसे हासिल करते हैं कि डायगोनल एंट्रीज की पोजीशन आप क्या कर देते हैं, चेंज। यहाँ ए है, यहाँ डी है, इनको आपस में स्वैप कर दें, चेंज कर दें पोजीशन। यहाँ डी आ जाएगा और यहाँ ए आ जाएगा। और जो नॉन डायगोनल एंट्रीज हैं उनके आपने साइन चेंज करने हैं। यहाँ पॉजिटिव बी था, यहाँ नेगेटिव बी हो गया, यहाँ पॉजिटिव सी था, यहाँ नेगेटिव सी हो गया। तो एडजॉइंट मैट्रिक्स क्या होता है, एक ऐसा मैट्रिक्स जो हासिल होता है आपको जब आप उसकी डायगोनल एंट्रीज की पोजीशन चेंज करते हैं और नॉन डायगोनल एंट्रीज के साइन चेंज करते हैं। ठीक है, अब हम इसका क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है find the multiplicative inverse of the following matrices. आपने इनका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड आउट करना है, लेकिन साथ ही उसने आपको ब्रैकेट में लिखा है इफ एग्जिस्ट, अगर इनका होता है तो फाइंड आउट करना। इसका क्या मतलब है, वो करने से पहले हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का फॉर्मूला देखते हैं और फिर देखते हैं कि कैसे हमें पता चलेगा एग्जिस्ट करता है कि नहीं। सबसे पहले मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का फॉर्मूला होता है ए इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को रिप्रेजेंट करते हैं ए के ऊपर ऐसे minus one is equal to Adjoint A over A determinant. Multiplicative inverse का क्या फॉर्मूला है? Adjoint A over A determinant. अब एग्जिस्ट की बात उसने क्यों की है? अब देखिए डिटर्मिनेंट जो है वो डिनोमिनेटर में है। अगर वो सिंगुलर मैट्रिक्स हुआ तो इसका मतलब उसका डिटर्मिनेंट जीरो होगा, और आपको पता है कि जब डिनोमिनेटर में जीरो आ जाता है तो वो इन्फिनिटी के बराबर होता है, फिर वो एग्जिस्ट नहीं करता। तो ऐसे मैट्रिक्स जो सिंगुलर हैं उनका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। इसलिए उसने लिखा है कि find the multiplicative inverse if it exist. अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, फाइंड आउट करेंगे। हमें पता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स किसके बराबर है, adjoint A over A determinant. सबसे पहले हम ए डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि अगर वो जीरो आ गया तो इसका मतलब एग्जिस्ट नहीं करेगा, फिर हमें एडजॉइंट ए फाइंड करने की जरूरत नहीं होगी। तो सबसे पहले हम डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करते हैं, माइनस वन थ्री टू जीरो। तो क्या करेंगे, डायगोनल एंट्रीज को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, minus one into zero minus three into two, zero minus six, तो ये आ जाएगा माइनस सिक्स, जो कि नॉट इक्वल टू जीरो है। इसका मतलब इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करता है। अब हम क्या फाइंड आउट करेंगे, adjoint of A. Adjoint of A मैंने आपको बताया था कि एडजॉइंट ऑफ ए आप कैसे हासिल करते हैं। डायगोनल एंट्रीज की पोजीशन चेंज करें, यानी जीरो इसकी जगह पे आ जाएगा, माइनस वन इसकी जगह पे, तो जीरो और यहाँ minus one. Non diagonal entries के साइन चेंज करना, यहाँ पॉजिटिव थ्री था, यहाँ नेगेटिव थ्री हो जाएगा, यहाँ पॉजिटिव टू था, यहाँ नेगेटिव टू, तो ये आपके पास एडजॉइंट ऑफ ए आ गया। अब इसको ये जो ऊपर ए इनवर्स का फॉर्मूला था उसमें पुट करेंगे। ए इनवर्स आपके पास मैंने दो दफ़ा ऊपर इसलिए लिखा था कि अभी आप लोगों के लिए फॉर्मूला याद नहीं होगा तो एक दफ़ा याद हो जाए। Adjoint A zero minus three minus two minus one और उसके नीचे माइनस सिक्स। अब आप लोगों ने मल्टीप्लिकेशन तो मैट्रिसेस की पढ़ी थी, किसी भी रियल नंबर से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, हर एंट्री के साथ उसको मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ देखें एक रियल नंबर के साथ डिवाइड हो रहा है, तो इसमें भी सेम रूल होगा कि जब मल्टीप्लाई हर एंट्री के साथ होगा तो डिवाइड भी वो हर एंट्री के साथ होगा। तो minus three divided by minus six, minus two divided by minus six और minus one divided by minus six. Zero by minus six आपको पता है जीरो आ जाता है। चलें अभी मैं ये माइनस माइनस से कट गया, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा six, one by two ये माइनस माइनस से कट गया, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बाय थ्री, ये माइनस माइनस से कट गया वन बाय सिक्स। तो आंसर आ जाएगा zero, one by two, one by three और वन बाय सिक्स। तो ये आपने ए का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड आउट कर लिया। दोबारा बता देती हूँ, जब आपने सिंप्लीफाई किया जीरो बाय माइनस सिक्स तो ये ऐसे आ गया, इसको सिंप्लीफाई किया वन बाय टू, इसको सिंप्लीफाई किया वन बाय थ्री, इसको सिंप्लीफाई किया one by six, zero by minus six zero होता है, one by two, one by three, one by six. तो ये इसका इनवर्स आपने ए का फाइंड आउट कर लिया। इसका बी मैट्रिक्स का आप मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स खुद फाइंड आउट करेंगे, मैं सी का फाइंड आउट करती हूँ। तो सबसे पहले हम क्या फाइंड आउट करेंगे सी मैट्रिक्स में, डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो सी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या हो जाएगा, डायगोनल एंट्रीज को मल्टीप्लाई करें, minus two into minus nine minus six into three, multiply में माइनस माइनस प्लस होता है, नाइन टू ज़ार एटीन माइनस सिक्स थ्री ज़ार एटीन। अब देखिए आंसर आ गया ज़ीरो। मैंने आपको बताया था कि अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो हो तो इसका मतलब है कि as C determinant is equal to zero, so C inverse does not exist, because formula लिखते हैं तो ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है कि सी इनवर्स किसके बराबर होता है, adjoint A adjoint C over C determinant के। तो जब डिटर्मिनेंट जो है यानी नीचे ज़ीरो आ गया तो इसका इनवर्स पॉसिबल नहीं है। अब हम इसका लास्ट डी पार्ट करते हैं, one by two, three by four, one two. Again पहले हम इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे, three by four, one two, one by two multiply by two minus three by four multiply by one. Diagonal entries आपस में मल्टीप्लाई होंगे और नॉन डायगोनल एंट्रीज आपस में मल्टीप्लाई होंगे और बीच में माइनस का निशान। मल्टीप्लाई में ये देखें ये इससे कट जाएगा, one minus three by four. अब आपको पता है अगर आपके पास दो फ्रैक्शन हो बीच में प्लस माइनस का निशान हो तो जब तक आप उसका एलसीएम नहीं लेंगे वो सिंप्लीफाई नहीं होगा।
तो इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे। फोर इसके डिनोमिनेटर में वन है तो वन फोर के टेबल में फोर ज़ार आता है, उसको न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करें फोर, इसके डिनोमिनेटर में फोर है, फोर वन ज़ा फोर, वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो आंसर आ गया वन बाय फोर। तो डी डिटर्मिनेंट आपके पास आ गया वन बाय फोर। अब आपने निकालना है इसका एडजॉइंट ऑफ डी। क्या करेंगे, डायगोनल एंट्रीज को आपस में स्वैप कर देंगे और नॉन डायगोनल एंट्रीज की साइन चेंज कर देंगे। और आपके पास D inverse as D inverse आपके पास क्या है, adjoint D over D determinant. Adjoint लगाएंगे सबसे पहले two minus three by four minus one one by two divided by one by four. अब ये वन बाय फोर जो है ये क्या हो रहा है, डिवाइड। आपको पता है अगर डिनोमिनेटर का जो डिनोमिनेटर होता है वो ऊपर जाके क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई। अब ये डिवाइड हो रहा है यानी वन बाय फोर जो है वो ऊपर जाएगा तो फोर बाय वन बन जाएगा, क्योंकि डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर ऊपर जाके न्यूमरेटर बन जाता है और जो न्यूमरेटर होता है वो डिनोमिनेटर बन जाता है। तो हम इसको आपको समझाने के लिए मैं इसको ऐसे लिख सकते हैं, four by one minus three by four into four by one minus one into four by one, one by two into four by one, क्योंकि वन बाय फोर डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर ऊपर जाके न्यूमरेटर बन गया और जो डिनोमिनेटर था, डिनोमिनेटर का न्यूमरेटर था वो डिनोमिनेटर बन गया। सिंप्लीफाई करें, एट फोर फोर से कट गया, minus three minus one into four minus four, two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो टू। तो ये आपके पास डी डिटर्मिनेंट जो है वो आ गया eight minus three minus four और टू। आपने होमवर्क में क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट बी एंड डी करना है, टू का भी पार्ट बी एंड डी करना है और थ्री का सिर्फ पार्ट बी करना है, जो कि बहुत ईजी है और आपके लोगों के प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़रूरी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे क्वेश्चन नंबर फोर स्टार्ट करेंगे। टेक केयर स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।